हेलो फ्रेंड्स, मैं Nigamananda Sahoo, welcome back to my channel. आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं HSBC mutual fund की तरफ से जो NFO आया हुआ है HSBC Consumption Fund, इसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। ये बेसिकली एक ओपन एंडेड इक्विटी स्कीम रहेगा जो फॉलो करने वाला है कंजप्शन थीम को। NFO की डेट की बात करें 10 अगस्त को ओपन होगा और ये 24 अगस्त तक ओपन रहेगा। सो बेसिकली अगर इन्फ्लेशन, इंडिया का जो इकोनॉमी है वो इन्फ्लेक्शन पॉइंट है, जहाँ पे 2006 में चाइना का इकोनॉमी जहाँ पर था आज उसी जगह पर है और यहाँ से तेज़ी से ग्रो करने वाला है इंडिया का इकोनॉमी। अगर हम कंजप्शन की बात करें, ये चाइना का कंजप्शन को रेप्लिकेट करेगा नेक्स्ट 10 से 15 साल के अंदर। ये जो कंजप्शन है इंडिया का वो उस स्टेज पे पहुंच जाएगा जो चाइना जो 2006 में जहाँ पे था वहाँ पे पहुंच जाएगा। और जहाँ तक चाइना का कार सेल्स 5x grow किया है तो इंडिया का भी ग्रो करने वाला है, हर तरह से ग्रो करने वाला है। सो मेजरली जो ड्राइवर्स होंगे फ्यूचर स्पेंडिंग का, एक तो होगा पेनिट्रेशन। अगर हम देखें पिछले कुछ सालों में जो है हर किसी के पास मोबाइल फ़ोन आ गया है, तो इसमें डाटा का जो डेटा जो है पहले जिस प्राइस पे मिल रहा था अभी बहुत कम हो गया है, तो आसानी से हर कोई यूज़ कर रहा है, फ़ोन को यूज़ कर रहा है। और सेकेंड थिंग ये है कि अर्बनाइजेशन, जो कि हर जगह अर्बनाइजेशन देखने को मिल रहा है। ज़्यादातर लोग जो है गांव से अर्बनाइज की अर्बनाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। और ख़ास करके जैसे कि मैंने बताया सारा चीज़ अपना आपका फिंगरप्रिंट्स के फिंगरप्रिंट्स पे हो जा रहा है, यानी आपका मोबाइल पे ही सारा चीज़ हो जा रहा है, यानी डिजिटलाइजेशन हो रहा है। जैसे कि आजकल फ़ोन पे, गूगल पे वगैरह में पैसा इजीली ट्रांसफ़र हो रहा है, तो ये सारा चीज़ जो है ये ड्राइवर करेगा फ्यूचर स्पेंडिंग में। ओके, और ख़ास करके जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर से ऑर्गेनाइज सेक्टर में सब ट्रांसफ़र हो रहे हैं, सो ये एक मेजर बेनिफिट रहेगा कंजप्शन के क्षेत्र में। कंजप्शन धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। सो इंडिया कंजप्शन की बात करें, ये धीरे धीरे बिहेवियरल चेंजेस देखने को मिल रहा है स्पेंडिंग पैटर्न में। पहले क्या हेडफोन और ईयरफोन हुआ करता था, अभी वायरलेस ब्लूटूथ और स्पोर्ट्स वगैरह होने लगा है। और पहले कैबिन केबल टीवी हुआ करता था आ, घर का एंटर इन हाउस एंटरटेनमेंट के लिए, अभी एंड्रॉयड टीवी आ गया, सैटेलाइट टीवी आ गया, फिलहाल तो O T T platform, O T T apps आ गए। और एक्सेसरीज जैसे सेलफोन हुआ करता था, चार्जर वगैरह, अभी पावर बैंक आ गया है। तो इसी तरह जो है चेंजिंग पैटर्न जो है स्पेंडिंग पैटर्न धीरे धीरे चेंज हो रहा है। ओके, सो इंडिया कंजप्शन की बात करें, इजीली एक्सेसिबल हो रहा है अभी क्रेडिट का, जैसे कि पर्सनल लोन हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, तो ये आ, साल दर साल बढ़ रहा है। क्रेडिट कार्ड का जो स्पेंडिंग ट्वेल्व एक्स हुआ है लास्ट दस साल के अंदर। और जहाँ तक जो पर्सनल लोन का टिकट साइज़ भी बढ़ रहा है। सो ज़्यादातर लोग जो है इंफॉर्मेशन कोलेट्रल जो है, इंफॉर्मेशन कोलेट्रल फिजिकल कोलेट्रल से तेज़ी से बढ़ रहा है। इंफॉर्मेशन कोलेट्रल रिप्लेस कर रहा है फिजिकल कोलेट्रल को। सो कंजप्शन थीम की बात करें, बेसिकली जो साइजेबल थीम रहेगा पोर्टफोलियो के अंदर मेनली ऑटोमोबाइल सेक्टर में ज़्यादा रहेगा, ऑटोमोबाइल एंड ऑटो कंपोनेंट्स रहेगा, जैसे कि नंबर ऑफ कंपनीज तीस है और इसमें फोर्टी परसेंट रहेगा एलोकेशन। और उसके बाद कैपिटल गुड्स है दस कंपनियां हैं और इसके अलावा जैसे कंज्यूमर ड्यूरेबल्स ट्वेंटी एट कंपनियां हैं, उसमें थर्टी फाइव परसेंट कंट्रीब्यूशन इस पोर्टफोलियो के अंदर रहेगा। कंज्यूमर सर्विसेज ट्वेंटी सिक्स कंपनीज है, fast moving average fast moving consumer goods रहेगा जो तीस कंपनियां हैं, उसमें थर्टी परसेंट कंट्रीब्यूशन रहेगा इस इंडेक्स के अंदर। इसके अलावा media, health care, financial services ये सारा रहेगा। सो मेजरली अगर परफॉर्मेंस की बात करें कंजप्शन फंड की, अगर इसका इंडेक्स का रिटर्न की देखें और वॉलेटिलिटी के साथ कंपेयर करके देखें, कंजप्शन जो है higher better risk adjusted return दे रहा है, कंसिस्टेंटली आउट परफॉर्म कर रहा है। हम अगर देखें निफ्टी इंडिया कंजप्शन और निफ्टी फिफ्टी टीआरआई को कंपेयर करके देखें, तीन साल में फोर्टीन परसेंट का रिटर्न देखने को मिला है रोलिंग रिटर्न, जबकि इंडेक्स ने निफ्टी फिफ्टी ने ट्वेल्व परसेंट का, और इसमें पाँच साल में थर्टीन परसेंट का कंजप्शन इंडेक्स दिया है, जबकि ये बारह परसेंट का, और दस साल में फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट का और ट्वेल्व परसेंट का इंडेक्स का है। अगर हम वॉलेटिलिटी की बात करें, एनएसई कंजप्शन इंडेक्स में सबसे कम वॉलेटिलिटी देखने को मिल रहा है as against NSE five hundred and any other thematic scheme. तो HSBC consumption fund की डिटेल की बात करें, ये फंड जो है इन्वेस्टमेंट करने वाला है, लॉन्ग टर्म में कैपिटल एप्रिसिएशन इसमें देखने को मिलेगा और इसमें एट्टी परसेंट जो है इन्वेस्टमेंट रहेगा कंजप्शन थीम के अंदर। सो, इसमें हाई ग्रोथ रहेगा क्योंकि इसमें पेनिट्रेशन देखने को मिल रहा है, प्रीमियमाइजेशन देखने को मिल रहा है, ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज से ऑर्गेनाइज सेक्टर में जो है कंजप्शन को आगे बढ़ाएगा। कंसिस्टेंसी हम देखें इसमें सेक्टर में कंजप्शन सेक्टर के अंदर कंसिस्टेंट ग्रोथ देखने को मिल रहा है, even if economic slow down के अंदर में भी कंजप्शन में ग्रोथ देखने को मिल रहा है। और खास करके HSBC consumption fund का जो है eighty percent allocation consumption theme के अंदर रहेगा और ट्वेंटी परसेंट जो है इसके अलावा जो भी other equity equity fund equity के अंदर ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है। ओके, सो अगर इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी की बात करें, एक्टिवली पोर्टफोलियो मैनेजमेंट रहेगा, जो कंपनीज बेनिफिट रहेगा कंजप्शन ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं उसमें इन्वेस्टमेंट करने वाला है, एट्टी परसेंट कंजप्शन थीम के अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाला है। सो फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें, फेवरेबल मार्केट ट्रेंड पे flexibility to invest up to twenty percent outside consumption रहेगा और इसमें टॉप डाउन अप्रोच फॉलो किया जाएगा, मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर को फॉलो किया जाएगा और इंडस्ट्री में कहीं कहीं भी अपॉर्चुनिटी दिख रहा है वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने वाला है। इसमें बॉटम अप अप्रोच स्ट्रेटेजी भी फॉलो किया जाएगा।
सो बॉटम अप अप्रोच में बेसिकली जो small and mid cap category के स्टॉक्स होंगे, जो जो विनर्स होंगे उसमें ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है। फोकस रहेगा फंडामेंटल ऑफ बिजनेसेस और industry structure, relative business strength एवं पीयर्स। ओके, मेजरली फोकस रहेगा क्वालिटी ऑफ मैनेजमेंट के ऊपर और साथ ही साथ सेंसिटिविटी, इकोनॉमिक फैक्टर के ऊपर जो सेंसिटिविटी सेंसिटिविटी रहेगा, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ होगा जिस कंपनी के अंदर ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है। एडवांटेजेस है कंजप्शन फंड का, इसके बारे में जानते हैं। जैसे कि फंड जो है लॉन्ग टर्म में कैपिटल अप्रिसिएशन देखने को मिलेगा, जो एंगेज होते हैं कंपनी कंजप्शन के अंदर। ओके, सो इसमें mid and small cap category के स्टॉक के अंदर ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है, जिसमें हाई ग्रोथ देखने को मिलेगा। और खास करके सम ऑफ द सेक्टर जहाँ पे कंज्यूमर सेक्टर के कंसिस्टेंट ग्रोथ देखने को मिल रहा है, इकोनॉमिक डाउन ट्रेंड में भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करके दे सकता है। ये फंड के अंदर 80% एलोकेशन जो है कंजप्शन सेक्टर के अंदर रहेगा, रहेगा 20% अदर देन जो इक्विटी होंगे कंजप्शन के अंदर ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है। सो ये एक ओपन एंडेड इक्विटी स्कीम रहेगा जो इन्वेस्टमेंट करने वाला है कंजप्शन थीम के अंदर। सो ये एक ओपन एंडेड इक्विटी स्कीम रहेगा, फॉलो करने वाला है कंजप्शन थीम को। सो ये प्रोडक्ट जिनके लिए प्रोडक्ट सुइटेबल है, जो लॉन्ग टर्म में कैपिटल अप्रिसिएशन चाहते हैं उनके लिए बेहतर ऑप्शन है। ये इन्वेस्टमेंट करने वाला है इक्विटी इक्विटी रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट जो कंजप्शन थीम को फॉलो करने वाला है। तो मेरा वीडियो आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।